नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में करेंगे NIFTY का और BANKNIFTY का इंडेक्स एनालिसिस और इसके साथ साथ कुछ ऐसे स्टॉक्स पे चर्चा जहां पर हमें लगता है एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है। तो सबसे पहले कल मैं वीडियो पोस्ट नहीं कर पाया था तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं, कुछ पर्सनल काम आ गया था उसकी वजह से थोड़ा सा बाहर चला गया था। लेकिन अगर आप रेगुलर फॉलोअर हैं हमारे वीडियोज़ के तो आपको लेवल्स जो हैं वो बहुत हद तक मालूम पड़ गए होंगे। अब NIFTY से स्टार्ट करते हैं। देखिए NIFTY में हम कंटिन्यूअसली बता रहे हैं, हम एक ये रेंज पकड़ के चल रहे हैं। ये रेंज के नीचे जब भी रेंज के निचले हिस्से में जब भी आता है, यहाँ पर एक अगर क्लोजिंग आती है तो यहाँ से एक बाउंस बैक आता है और अगर ऊपर जाता है तो यहाँ पर एक शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी बनती है। कल का ट्रेडिंग सेशन अगर आप देखोगे तो मैं क्विकली पहले समझाने की कोशिश करता हूँ। कभी अगर मैं वीडियो ना बना पाऊँ तो आपको थोड़ी चीज़ें समझ में आ जाएंगी तो वो बेहतर होगा आप लोगों के लिए। कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ है, कल यहाँ पर देखिए ये जो लोअर बैंड है इसके नीचे आया है, इसके नीचे आने के बाद मार्केट वापस ऊपर की तरफ गया है और क्लोजिंग जो आई है ये एग्जैक्ट इस ट्रेंड लाइन के पास आई है एग्जैक्टली। आज मार्केट ने क्या किया है, आज मार्केट ने जो ओपन किया है उसके बाद देखिए मार्केट ओपन ही इसके नीचे हुआ है, जो जो ट्रेंड लाइन है इसके नीचे ओपन हुआ है। तो सुबह ही ये मालूम पड़ गया था कि आज मार्केट वीक रहने वाला है। क्लियर कट यहाँ समझ में आ गया था। देखो आपको अपने एनालिसिस के ऊपर कॉन्फिडेंस रहना चाहिए, जब आपको कॉन्फिडेंस रहेगा तब आपके लिए ट्रेडिंग काफ़ी आसान हो जाएगा। यहाँ पर क्लियर कट था कि आज मार्केट वीक है। पहली बार यहाँ पर अगर आप देखो तो 14 मई से लेके अभी तक ऑलमोस्ट एक महीना हो गया है। एक महीने में पहली बार इस रेंज के बाहर निकला है मार्केट। हो सकता है यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट बढ़ सकती है। ये है डेली चार्ट के ऊपर। अगर हम लोग 15 मिनट्स के चार्ट पे जाते हैं तो 15 मिनट्स के चार्ट पर भी हमें वही चीज़ दिखती है, काफ़ी क्लियरली दिखती है वो कि इस रेंज को देखिए पकड़ के चल रहा है, चिपक के चल रहा है एकदम रेंज को। जैसी ही रेंज को तोड़ा इसने, देखिए क्या फॉल आया है, बेहतरीन फॉल आया है। ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। लाइंस जो बनाई है ना वो मैंने टाइम पास के लिए यहाँ वहाँ से खींच खाच के नहीं बनाई है। सबसे पहली बात ये समझना चाहिए, उसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक है, कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग है, तभी वो बनाई गई है। तो आज देखिए जब यहाँ पर नहीं होल्ड कर पा रहा है, यहाँ से आइडियली अगर मार्केट को ऊपर जाना था, अगर इस लाइन से ऊपर मार्केट को निकलना था, तो मार्केट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या थी, जब भी इस लाइन के पास आ रहा है यहाँ से ये ऊपर निकले और ऊपर निकल के यहाँ पर ये और इस जोन के जो ये ये लाइन है इस जोन की तरफ वो ऊपर बढ़े, तभी मार्केट में स्ट्रेंथ थी। लेकिन देखिए मार्केट कंटिन्यूअसली 8 तारीख से मार्केट यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है, यहाँ से ऊपर जा नहीं पा रहा है, तो वीकनेस के चांसेस यहाँ पर बढ़ रहे थे।
अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि NIFTY में ट्रेड कैसे करना है। तो NIFTY में देखिए जो बड़ी बड़ी कैंडल्स फॉर्म हुई है, ये कैंडल्स की वजह से अब NIFTY में थोड़ा सा आ, मैं कहूँगा कि कॉशियसली ट्रेड कीजिए। अभी भी ट्रेंड पॉजिटिव है, मैं नेगेटिव नहीं बोल रहा हूँ। वन वे भागा है NIFTY, ऑलमोस्ट बारह पंद्रह सौ पॉइंट भागा है वन वे। तो यहाँ पर थोड़ा सा एक तीन चार सौ पॉइंट का अगर गिरावट आ भी गया तो वो बहुत बड़ा करेक्शन नहीं रहेगा, वो एक हेल्दी करेक्शन माना जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले जो मुझे लेवल्स नज़र आ रहे हैं वो मैं हर बार पहले से कह रहा हूँ कि पंद्रह सात सौ, पंद्रह सात सौ एक इंपॉर्टेंट लेवल है। पंद्रह सात सौ तोड़ के आज नीचे आ गया है, पंद्रह पाँच सौ पचास के आसपास तक आया था, पाँच सौ सत्तर के आसपास, यहाँ से रिट्रेस होकर छः सौ चालीस के आसपास क्लोज हुआ है। कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल जो रहने वाला है वो रहेगा 15,600। नोट करके रखिए 15,600 ये सबसे बेहतरीन लेवल रहेगा नीचे की तरफ। ये अगर तोड़ता है कल के ट्रेडिंग सेशन में तो यहाँ पर आप शॉर्ट बना के चल सकते हो, फिर ये वीकनेस कंटिन्यू करेगी और ये वीकनेस आपको कंटिन्यू लेके जाएगी करीब करीब 15,450 तक। 150 पॉइंट का आपके पास गैप मिलता है। ये कल और परसों हो सकता है, कल एक्सपायरी है, थोड़ा वॉलेटिलिटी रह सकती है मार्केट में, तो अगर ब्रेक होगा तो ही आपको इसे ट्रेड करना है, लेकिन 150 पॉइंट के लिए एक साथ ट्रेड मत कीजिए। आपके जो टारगेट्स रहेंगे वो 25 25 50 50 पॉइंट के रखिए और उस हिसाब से अपने प्रॉफिट को ट्रेल करते रहिए। ऊपर की तरफ फिलहाल 700 को अगर ब्रेक करता है तो मैं ऊपर की तरफ प्ले करूंगा, लेकिन ऊपर की तरफ जो लिमिटेशंस हैं वो मुझे लग रहा है क्लियर क्लियर। अगर यहाँ 700 के पास ब्रेक करता है तो ये जब भी ऊपर जाएगा तो ये लाइन जो है इसको रेजिस्टेंस फेस करेगी। तो 15,700 के ऊपर अगर निकलता है तो मैक्सिमम ऊपर जो है 15,800 तक ये जा सकता है। तो ये मुझे लग रहा है टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर। अगर मैं यहाँ पर आता हूँ और ऑप्शन डेटा को देखता हूँ तो देखिए ऑप्शन डेटा में अगर मैं NIFTY का देखूँ तो NIFTY में देखिए क्या हुआ है आज, 15,700, 15,750 और 800 पर जो पुट राइटर थे ये दुम दबा के भागे यहाँ से, और कॉल राइटर्स ने दबा के एकदम जोरदार यहाँ पर कॉल राइटिंग की है। आज का आज अगर आप देखोगे तो 15,700 पर करीबन 20 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स कॉल राइटर्स यहाँ पर जुड़े हैं। तो अब ऊपर जाना बहुत मुश्किल है, स्पेशली 700 के ऊपर तो बहुत मुश्किल है जाना। करीबन अगर मैं वीकली एक्सपायरी के हिसाब से देखूं तो 5 लाख यहाँ पर 4.8 मिलियन मतलब 50 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हैं ऊपर की तरफ कॉल राइटर्स। तो कल अगर थोड़ा सा NIFTY नीचे की तरफ आता है, 600 तोड़ेगा तो सबसे पहले जो भगदड़ मचेगी वो मचेगी जो यहाँ पर पुट राइटर्स बैठे हैं 700 पर करीबन 20 लाख और 650 पे 16 लाख, ये जो और यहाँ पर करीबन 31 लाख, तो ये जो 50 55 लाख 60 लाख पुट राइटर्स बैठे हैं इनमें सबसे पहले भगदड़ मचेगी और ये लोग फिर अपनी पोजीशन यहाँ से हल्की करेंगे तो NIFTY नीचे की तरफ जा सकता है। आप कॉशियसली ट्रेड कीजिए और स्टॉप लॉसेस स्ट्रिक्टली रखिए क्योंकि मूवमेंट जो होगी वो बड़ी होगी। अब चलते हैं BANKNIFTY की तरफ। तो BANKNIFTY में अगर आप देखोगे तो BANKNIFTY में भी सिमिलर काइंड ऑफ सेटअप था। जो लोग भी टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं उन्हें आज इस चीज़ का बेनिफिट हुआ होगा। हमने टेलीग्राम चैनल पर आज क्लियर कट इस कैंडल पे कहा था कि आप शॉर्ट करके बैठ जाओ, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस था 50 पॉइंट ऊपर, बढ़िया फॉल मिला हुआ है। सेफ प्लेयर्स को मैंने 50 पॉइंट के बाद प्रॉफिट बुक करने के लिए कहा था और किसी लोगों का यहाँ पर जिन्होंने ट्रेल किया होगा स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस शायद हिट भी हुआ है। लेकिन देखिए अगर आप होल्ड करते हो, यहाँ पर क्लियर कट जो ये आप देख रहे हैं, ये जो कैंडल बनी हुई है बहुत ही सुंदर कैंडल है। क्लियर कट आपको समझ में आ रहा था कि यहाँ पर ऊपर मुझे रेजिस्टेंस मिल रहा है। ये क्लियर कट सेल था, बहुत छोटा स्टॉप लॉस था, यहाँ पर छोटा स्टॉप लॉस लगा के आपको बहुत बढ़िया रैली मिल गई है। हाँ, बहुत लोग अभी कहेंगे कि हाँ at the end of the day आप बोल रहे हो, लेकिन इस टाइम पर देखिए आपको मार्केट में रहना है तो रिस्क लेना है, लेकिन आपका जो रिस्क है वो डिफाइंड रहना चाहिए। यहाँ पर हमने डिफाइंड रिस्क किया था, 50 पॉइंट का एसएल लगाया था और हम लोग बैठ गए थे आराम से। देखिए धीरे धीरे मार्केट नीचे आ रहा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जितने भी आपके हाइज बन रहे हैं वो लोअर हाइज बन रहे हैं, सारे आपके लोअर हाइज बनते जा रहे हैं, लोअर लोज बनते जा रहे हैं। पाँच मिनट फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम पर है ये। तो यहाँ पर आपको क्लियर कट सिग्नल मिल रहा था कि मार्केट में वीकनेस आ रही है। 35,500 पर बहुत ज़्यादा कॉल राइटर्स बैठे हुए थे। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पोस्ट किया था टेलीग्राम चैनल के ऊपर कि हाँ 35,500 में बहुत ज़्यादा कॉल राइटर्स हैं, 35,000 पर बहुत ज़्यादा पुट राइटर्स हैं, इस बीच में रह सकता है मार्केट। लेकिन देखिए जब ये फोर्स आया तो हरदम गिरने का जो फोर्स होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पर जो फोर्स आया वो फोर्स ने 35,000 के पुट राइटर्स को भी अपने साथ वो बहा ले गया। तो यहाँ पर अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर मैं ऑप्शन डेटा देखूं तो ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से अगर आप देखोगे तो देखिए बहुत ही बुरी तरीके से यहाँ पुट राइटर जो थे वो ट्रैप हो गए हैं, भागे हैं सब यहाँ से। 35,500, 400, 300, यहाँ तक कि 35,000 के भी पुट राइटर्स यहाँ पर भागे हैं। और आज जोरदार कॉल राइटिंग हुई है ऊपर के लेवल्स पे। सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग आज का आज जहाँ पर एडिशन हुआ है वो 35,000 पर। तो अभी NIFTY, BANKNIFTY ऊपर की तरफ 35,000 फिलहाल इमीडिएट रेजिस्टेंस लग रहा है और बहुत स्ट्रांग रेजिस्टेंस जो है वो 35,500 अभी इंटैक्ट है। तो ऊपर की तरफ 35,500 पकड़ के चलिए, ये अब कल के लेवल, कल के ट्रेडिंग सेशन में एक्सपायरी में क्रॉस नहीं करने वाला है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मजा कब आने वाला है, अभी देखिए 35,000 के पुट में आपको यहाँ पर देखिए 7 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स हैं और यहाँ पर 35,800 पे करीबन 4 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स है, तो डे-, 5 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स है। तो यहाँ पर देखिए डेटा वाइज बहुत ज़्यादा पुट राइटर्स नहीं बैठे हैं। तो यहाँ आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि सबसे पहला जो पुट राइटर का क्वांटिटी है वो 35,500 पर है। तो थोड़ा सा BANKNIFTY अगर देखोगे आप तो उतनी इसमें भगदड़ नहीं बचेगी नीचे की तरफ। ऊपर की तरफ अगर ये 35,000 क्रॉस करता है तो थोड़ा बहुत भले शॉर्ट कवरिंग आ जाए, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर कुल मिला के मामला जो है वो थोड़ा सा कल साइडवेज टू वोलेटाइल रह सकता है और मार्केट 35,000 से लेके 34,500 के बीच में सेटल करने की कोशिश करेगा अपने आप को। अब कल के ट्रेडिंग सेशन में कैसे हमें ट्रेड करना है, तो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर ये आज का लो क्रॉस करता है 34,600, बहुत सिंपल ट्रेड रखिए, ज़्यादा उसमें आप खिचड़ी मत बनाइए।
650 को अगर ये ब्रेक करता है कल के ट्रेडिंग सेशन में तो डेफिनेटली फिर आप शॉर्ट करके जाइए। आपका स्टॉप लॉस यहाँ से 100 पॉइंट्स रहेगा ऊपर की तरफ, 100 पॉइंट्स का आप एसएल लगा लीजिए और यहाँ आप ट्रेड कीजिए। मुझे लगता है यहाँ से आपको करीब करीब 200 से 250 पॉइंट मिल जाएंगे। आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो रहना चाहिए 400 के आसपास, 34 400 का आपका टारगेट रहना चाहिए। तो इस हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हो। ऊपर की तरफ कहाँ से, कैसे ट्रेड करना है आपको, तो ऊपर की तरफ ट्रेड करने के लिए जब आप 35,000 के लेवल को क्रॉस करेंगे तो यहाँ पर आप 100 पॉइंट्स का एक स्टॉप लॉस लगाइए 34,900 पर, और यहाँ पर आप बने रहिए। फिर ये आपको जो ऊपर का शॉर्ट कवरिंग है वो 35,200 और 35,400 तक लेके जा सकती है शॉर्ट कवरिंग। तो जहां से आज मार्केट घूमा है, हो सकता है अगर कल शॉर्ट कवरिंग आए तो यहां तक आप जाने की एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 35,000 के बाद, 35,000 के ऊपर मार्केट ने सस्टेन करना चाहिए, यहां पर 15 मिनट्स की कैंडल क्लोज होनी चाहिए। थोड़ा वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर किसी दिन मैं वीडियो ना बना पाऊं तो आपको ये चीजें एक दिन पहले की वीडियो तो समझनी चाहिए। अब आते हैं फटाफट, अ, स्टॉक्स पर। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। पहला स्टॉक हमने शॉर्ट, अ, शॉर्टलिस्ट किया है, ये है आइशर मोटर्स। तो आइशर मोटर्स का अगर आप डेली चार्ट देखोगे तो यहाँ पर एक तरीके का पैटर्न बन रहा है, कंटिन्यूअसली एक अप ट्रेंड में था। अब यहाँ पर एक कर्व बन रहा है। मैं हमेशा कहता हूँ जब भी मार्केट ऐसे रहता है और अगर ऐसे कर्व बनाता है तो इसका मतलब यहाँ पर एक गिरने की तैयारी कर रहा है। 27 29 के आसपास है, 27 25 के नीचे अगर निकलता है तो यहाँ पर एक शॉर्ट करके चल सकते हैं, बढ़िया यहाँ पर ट्रेड बनेगा अगर कल के सेशन में मार्केट थोड़ा नेगेटिव रहता है तो। नेक्स्ट स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है, ये है HDFC लिमिटेड। देखिए HDFC लिमिटेड बहुत स्ट्रांग था, बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा था। मैंने पर्सनली भी इसमें, आ, बहुत अच्छा, आ, से मोमेंटम बनेगा ऐसे एक्सपेक्ट किया था, लेकिन देखिए यहाँ पर जो 3 दिन की गिरावट आई है उसने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है और ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद 2550 के नीचे आ गया है। सबसे मेन प्रॉब्लम ये है कि ये 2550 एक होल फिगर के नीचे आ गया है। तो कल के ट्रेडिंग सेशन में अगर ये 2540 के नीचे निकलता है तो हम 10 रुपए का एक स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर हमें एक 15 से 20 रुपए का मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। जो तीसरा स्टॉक शॉर्टलिस्ट किया है ये है M&M। देखिए M&M में यहाँ पर एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। मा-, अ, स्टॉक जो है वो बहुत तेजी से ऊपर की तरफ गया है। यहाँ पर स्टॉक ऊपर गया है, ऊपर आने के बाद नीचे आ गया। अब कंटिन्यूअसली एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है, 800 के लेवल के आसपास कंटिन्यूअसली होल्ड कर रहा है। अगर 800 के लेवल को ब्रेक करके वहां पर होल्ड करेगा तो ही शॉर्ट करना है, वरना शॉर्ट नहीं करना है, ये कंडीशनल सेल रहेगा। आखिरी स्टॉक जो हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है पिरामल एंटरप्राइजेस। देखिए पिरामल एंटरप्राइजेस वन वे भागा है 1850 से लेके 2250, सीधा 90 डिग्री में भागा है। आज यहाँ पर जो ये कैंडल बनी है मैं कह, ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पर बिकवाली चालू हो गई है, थोड़ा रिट्रेसमेंट आएगा, लेकिन हम ये रिट्रेसमेंट का कल बेनिफिट उठा सकते हैं। कल अगर 2120 के नीचे आता है तो हम यहाँ पर सेल करके चलेंगे 2120 के नीचे। यहाँ पर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें 50 से 70 पॉइंट के आसपास का ट्रेड कल के ट्रेडिंग सेशन में मिल सकता है। तो ये था NIFTY और BANKNIFTY का इंडेक्स एनालिसिस और उसके साथ साथ कुछ स्टॉक्स पे चर्चा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना ना भूलें। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning. जय हिंद।